मध्यपदी सरकार जल्द ही लवजीहाद पर कानूर बनाने वाली है। मध्यपदेश के ग्रीह मंत्री नरुत्तम मिश्रा ने कहा कि अगामे विधान सभा सत्र में सिव्या सरकार लव जिहाद को लेकर धर्म इस्तात्रन कानून के लिए विधयक पेस किया जाएगा। और कानून बन जाने के बाद गयर जमानती धराओं में किस दर्ज कर पांच साल तक की कठो सजा दी जाएगी। विरु रिपोज आई पियने प्रोड बलपूरवक साधी और धर्मानतरन कराने पर पांच साल का कठोर कारावास। इस अधनियम में हम रख रहे हैं। इस हम इस अधनियम में अभी यह भी प्रिस्तावित कर रहे हैं। यह परमार्जित होगा विधान समा में जाएगा। कि यह अपराद संगे, कोग्निजिबिल तथा गेर जमानती इसे गोसित करें। इसी तरह से प्लोबन, बलपूरवक, फ्रोड तथा बैकावे में धर्मानतरन के लिए की गए बिवाकु नलाइंड वॉइड। गोसित किये जाने का भी प्रावधान इसमें हम कर रहे हैं। अदनियम में कारवाई के लिए धर्मानतरन के लिए बाद किये गए व्यक्ति अथवा उसके माता पिता भाई भवन को सिकायत करना आवश्यक होगा। साधी के लिए धर्मांतरन करने वाले व्यक्ति अधवा उसका धर्मांतरन करने वाले धार्म्यक्ति व्यक्ति को जिला दंदा अधिकारी को एक माह पहले सूचना दिया जाना आवश्यक होगा इस अधनियम को हम अगले सत्र में विधान सवा में ला रहे हैं